हमारे पास यहाँ पर एक ग्रीष्म शिविर में आए हुए छात्रों की आयु की एक सूची है और ये सूची दर्शाती है आंकड़ों को। और इस वीडियो में हम इस प्रकार के आंकड़ों का निरूपण करना सीखेंगे विभिन्न तरीकों से। तो जो सबसे पहला तरीका हम सीखेंगे वो है बारंबारता सारिणी का। यहाँ मैं लिख देती हूँ बारंबारता सारिणी। और बारंबारता सारिणी को समझने के लिए चलिए हम दो स्तंभ ले लेते हैं। यहाँ पर पहले स्तंभ में मैं अपने आयु को लिखूंगी, इन छात्रों की आयु को, और जो दूसरा स्तंभ है यहाँ पर हम लिखेंगे संख्या छात्रों की आयु के अनुसार। और इसको हम बारंबारता भी कह सकते हैं। इसे समझने का एक तरीका ये है कि यदि मैं आपसे कहूँ कि आप फला काम कितनी बार करते हैं, तो ये जो कितनी बार वाली संख्या है ये दर्शाती है आपकी कार्य करने की बारंबारता को। तो ठीक है, हम यहाँ पर सबसे पहले सबसे छोटी आयु से शुरुआत करेंगे और सबसे छोटी आयु है पाँच, तो मैं यहाँ पर पाँच लिख देती हूँ। अब हम देखेंगे कि इस सूची में पाँच कुल कितनी बार आता है। तो ये हो गया एक बार, ये हुआ दो बार, और मेरे हिसाब से ये दो ही बार है यहाँ पे, और इस सूची में मुझे कहीं और पाँच नहीं दिख रहा, तो पाँच आता है इस सूची में दो बार। अब हम पाँच से बड़ी आयु ले लेते हैं छः। अब हम देखेंगे कि इस सूची में छः कहाँ कहाँ पर है। यहाँ आता है छः एक बार, जी हाँ छः आता है इस सूची में एक बार। और अब हम ले लेते हैं सात को, तो सात कितनी बार आता है यहाँ पर? एक, दो, तीन और चार बार। तो सात आता है इस सूची में चार बार। तो चलिए पता लगाते हैं कि आठ कितनी बार आता है इस सूची में। आठ, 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 हम्म, इस सूची में मुझे आठ तो नहीं दिख रहा कहीं भी। इसका मतलब है कि आठ वर्ष का कोई भी छात्र नहीं है उस ग्रीष्म शिविर में। तो यहाँ पर मैं शून्य लिख दूंगी क्योंकि आठ वर्ष का कोई भी छात्र नहीं है वहाँ पे। ठीक है, अब चलिए हम ले लेते हैं नौ वर्ष के छात्रों को। तो नौ वर्ष का है एक छात्र, दो, तीन, चार। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि नौ वर्ष के चार छात्र हैं हमारे पास। अब हम बढ़ते हैं आगे और दस वर्ष के छात्रों का पता लगाते हैं। और यहाँ से हम देख सकते हैं कि दस वर्ष का एक छात्र है हमारे पास, दस वर्ष का एक छात्र है। और अब देखते हैं कि ग्यारह वर्ष के कुल कितने छात्र हैं। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि ग्यारह वर्ष के कोई भी छात्र नहीं है, तो इसकी जगह मैं शून्य लिख देती हूँ। और अंततः बारह वर्ष के कुल कितने छात्र होंगे? यहाँ से बारह है एक, दो, तो हम कह सकते हैं कि बारह वर्ष के कुल दो छात्र मौजूद हैं इस शिविर में। तो ये जो हमारी सारिणी है ये हमारी बारंबारता सारिणी को दर्शाती है, जो हमें बताता है कि एक विशिष्ट आयु के कितने छात्र, कितनी संख्याएँ हैं। तो ये सारिणी है बारंबारता सारिणी और हम देख सकते हैं कि ये मात्र एक अन्य रूप है इस आंकड़े को दर्शाने का। और अगर अब हम इस सारिणी को देखें तो बड़ी ही आसानी से आप इस सारिणी का उपयोग करके पुनः इस सूची को वापस लिख सकते हैं। कैसे? हमें पता है कि दो छात्र हैं पाँच वर्ष के, तो मैं पाँच को दो बार लिख लूंगी और यहाँ से मैं छः को एक बार लिखूंगी, सात को हम चार बार लिख लेंगे यहाँ पर, और आठ एक भी बार नहीं है तो हमने यहाँ एक बार भी नहीं लिखा। चार बार हम नौ को लिखेंगे, एक बार हम दस को लिखेंगे और शून्य बार ग्यारह को लिखेंगे, मतलब ग्यारह नहीं लिखेंगे, और दो बार हम बारह को लिखेंगे। यदि हम इस तरीके से लिखें तो हमें अपनी ये सूची पुनः वापस मिल जाएगी। यहाँ पर इनकी बारंबारता को, यहाँ पर आयु की बारंबारता को अगर आप जोड़ दें तो आपको यहाँ से कुल छात्रों की संख्या मिल जाएगी जो इसके बराबर है। तो चलिए अब हम दूसरा तरीका लेते हैं। हम बारंबारता सारणी को बिंदु आलेख के रूप में भी दर्शा सकते हैं। यहाँ पे मैं बिंदु आलेख लिख देती हूँ। अब हम सीखेंगे कि बिंदु आलेख क्या होता है और हम किस प्रकार से अपनी इस बारंबारता सारणी या इस सूची को एक बिंदु आलेख से दर्शाएंगे। तो इसे समझने के लिए हम यहाँ पर क्षैतिज दिशा में एक रेखा बना लेंगे और इस रेखाखंड पे हम आयु को लिखते जाएंगे हमारे इस क्रम में। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर लिखूंगी पाँच, उसके बाद फिर छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, यहाँ पर आएगा बारह। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि हमारे पास जितने भी आयु के समूह मौजूद थे हमने उसे इस रेखा पर इस प्रकार से दर्शा लिया है। और अब हमें दर्शाना है कि इन आयुओं के लिए हमारे पास कुल कितने छात्र मौजूद हैं। तो अगर अब हम अपनी बारंबारता सारणी में देखें, पाँच वर्ष की आयु के दो छात्र हैं, तो मैं यहाँ पर पाँच के अनुदिश इस प्रकार से दो बिंदु बना लूंगी। और इसी प्रकार से छः वर्ष के मेरे पास एक छात्र हैं, तो मैं छः के ऊपर एक ऐसा बिंदु बना दूंगी। और जैसा हम देख सकते हैं इस बारंबारता सारणी में सात वर्ष के मेरे पास चार छात्र हैं, तो मैं यहाँ पर चार बिंदु बना लूंगी जो दर्शाएंगे चार छात्र सात वर्षों के। और जैसा हम देख सकते हैं कि आठ वर्षों के हमारे पास कोई छात्र नहीं है, तो मैं यहाँ पर कुछ भी नहीं बनाऊंगी। और समान रूप से नौ वर्ष के भी हमारे पास चार छात्र हैं, तो मैं नौ के ऊपर पुनः चार बिंदु इस प्रकार से बना लूंगी। ये दर्शाएगा चार छात्रों को जो कि नौ वर्ष के हैं। और इसी प्रकार से दस वर्ष का हमारे पास एक छात्र है, तो मैं यहाँ एक बिंदु बनाऊंगी। ग्यारह वर्ष का कोई भी नहीं है तो यहाँ पर कुछ नहीं आएगा। और बारह वर्ष के मेरे पास दो छात्र हैं, तो मैं यहाँ दो बिंदु बनाऊंगी।
और यहाँ पर बड़ी ही आसानी से हमने इन आंकड़ों को, इस जानकारी को इस बिंदु आलेख पर प्रदर्शित कर लिया है। और ये तीनों ही चीज़ें हमें एक ही जानकारी दे रही हैं। ये तीनों चीज़ें हमें बता रही हैं कि हमारे पास कितनी आयु के कितने छात्र हैं। तो अब अगर मैं आपसे पूछूं कि आपके पास इस ग्रीष्म शिविर में सबसे ज़्यादा छात्र किस आयु समूह में आते हैं, तो आप क्या कहेंगे, आपका उत्तर क्या होगा? चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर आप इस बिंदु आलेख को मात्र देखकर ही कह सकते हैं कि सात वर्ष एवं नौ वर्ष की आयु वाले छात्र सबसे ज़्यादा हैं, क्योंकि यहाँ पर इनके अनुदिश सबसे ज़्यादा बिंदु हैं हमारे पास। ये तो बिंदु आलेख को देखकर आपने कह दिया। और अगर आप इस बारंबारता सारिणी को देखें तो आप यहाँ से कह सकते हैं कि पाँच है दो बार, छः एक बार, सात है चार बार और नौ है चार बार, जो इस सारिणी में सबसे ज़्यादा संख्या को दर्शाता है। अर्थात सात वर्ष एवं नौ वर्ष की आयु वाले छात्र सबसे ज़्यादा हैं हमारे पास। और अगर आप इस सूची को भी देखें तो यहाँ से आप गिनकर बता लेंगे कि आपके पास कौन सी आयु के छात्र सबसे ज़्यादा हैं। इसलिए सात वर्ष एवं नौ वर्ष की आयु वाले छात्र इस ग्रीष्म शिविर में सबसे ज़्यादा संख्या में मौजूद हैं। चलिए अब हम चर्चा करते हैं परिसर के बारे में। तो परिसर क्या होता है? परिसर आंकड़ों के अधिकतम एवं न्यूनतम मानों का अंतर होता है। अगर हम अपने इस आंकड़े को देखें तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि जो हमारी अधिकतम आयु थी वो थी बारह वर्ष के बराबर और जो न्यूनतम आयु है वो है पाँच वर्ष के बराबर। तो यहाँ से परिसर हो जाएगा बारह ऋण पाँच और ये बराबर होगा सात के। तो हम कह सकते हैं हमारे इस आंकड़े का परिसर सात के बराबर है। और आप इस चीज़ को बिंदु आलेख से भी ज्ञात कर सकते थे। यहाँ पर भी हम देख सकते हैं कि हमारी न्यूनतम आयु पाँच वर्ष थी और अधिकतम आयु बारह वर्ष थी। तो अधिकतम एवं न्यूनतम आयु का अंतर हो जाएगा बारह ऋण पाँच, जो कि हमें सात दे देगा। और यही चीज़, यही प्रक्रिया आप इस सूची को देखकर भी कर सकते थे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि न्यूनतम आयु पाँच थी और सबसे बड़ी, सबसे ज़्यादा अधिकतम आयु हमारे पास बारह थी। तो यहाँ से भी हमें परिसर सात के बराबर ही मिलेगा। अब यदि आपसे कोई पूछता है कि नौ वर्ष से अधिक कितने छात्र हैं हमारे पास, नौ वर्ष से अधिक छात्रों की संख्या कितनी है, तो अगर हम अपने इस बिंदु आलेख को देखें तो यहाँ पर आता है नौ वर्ष और हमें इससे अधिक आयु वाले छात्रों की संख्या चाहिए और इससे अधिक आयु वाले छात्र यहाँ हमारी दाईं ओर हैं। तो अगर हम इन बिंदुओं को गिन लें तो हम देख पाएंगे कि एक छात्र है दस वर्ष का और दो छात्र हैं बारह वर्ष के। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि नौ वर्ष से अधिक आयु वाले छात्रों की संख्या तीन के बराबर है। और अगर हम इस बारंबारता सारणी को देखें तो यहाँ पर आता है नौ वर्ष की आयु और हमें इससे अधिक आयु वाले छात्रों की संख्या का पता लगाना है। तो इससे अधिक आयु वाले छात्र यहाँ नीचे की ओर आते हैं और यहाँ दस वर्ष का एक छात्र है और बारह वर्ष के दो छात्र हैं। तो एक धन दो होता है तीन के बराबर, जो यहाँ पर हमें यही संख्या दे देता है। और इस सूची के अनुसार भी नौ वर्ष से अधिक आयु है यहाँ पर दस, बारह और बारह, यहाँ पर ये आई तीन बार। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि नौ वर्ष से अधिक आयु वाले छात्र तीन के बराबर हैं।